आपने रामराज का बजट आया है मामा की बजट में क्या कुछ था और आपने रामराज का बजट बता है रामराज का मतलब देहिक देविक भौतिक दापा रामराज का हू नहीं ब्यापा रामराज मतलब सुसासन रामराज मतलब समाज की अंतिम व्यक्ति का भी कल्यान जो जनता की जिंदगी बदलने का संकल्ब है उसको पूरा करने वाला बजट है आत्मिंदर भर भारत के लिए प्रधान मंत्री जी के आत्मिंदर भर भारत के लिए आत्मिंदर भर मध्रदेश बनाने वाला बजट है ये बजट सर्व समावेसी है और सर्व इस पर सी है संतु बजट है एक तरफ प्रधान मंत्री जी ने फाइब ट्रियन डॉलर की एकनोमी बनाने का संकर्प लिया है भारत को उसके लिए हमको पास्टो पचास बिलियन डॉलर की एकनोमी बनानी है मद्ध प्रदेश को और इसलिए आप देखिए एक तरफ कैपिटल एकस्पेंडिचर इतिहासिक रूप से बढ़ा है मतलब अधोसंदचना के विकास में हम 56,000 करोड रुपे से ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं 56,256 करोड रुपे आ ये मद्ध प्रदेश के इतिहास में अभूत पूर्ब है नर्मदा एकस्प्रेस वे विंड एकस्प्रेस वे अटल एकस्प्र का जाल सामाने सडकों का भी इंद्रमान बिजली का इंफरा बनाना पीने के पानी के दे जज जीवन मिसन हमने धन की कोई कमी नहीं छोड़ी है और सब जानते हैं जो अर्थ सास्त्री है कि अगर कैपिटल एकस्पेंडिचर बढ़ता है तो आर्थ गत्विधियां तेजी से चलती है और अर्थ व्यवस्ता तेज गती से आगे बढ़ती है बैसे भी मधप्रदेश पिछले साल 18% साथ 6% थी हमारी आर्थिक विकास के दर इस साल 16% से उसको उपर जादा है तो हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं लेकिन इसके साथ जन कल्यान की योजनाएं अब देख हैते हुए अत्यंत प्रसंता है एक लाख दो हजार करोड रुपे से जादा का प्रावधान हमने महला कल्यान की योजनाओं के लिए रगा यह अकल पनी है अदभुत और अभुत पूर भै हमने की योजना पहले सुरू की थी 2017 में आहार अनुदान योजना और उसमें हमने किया था कि जो आत्यंत पिछडी जंजाती की हमारी बहने हैं गरीब उनके खाते में एक हजार रुपया डालेंगे हर महीना उसका अभूत उर्वे प्रभाव हुआ और उन परिवारों से को पोशन दू तेजी से घटा पोशन का इस तर सुधराक्यों की बहन अगर पास पै जोग वो करें दाल में फल में सबजी में और परिवार के पोशन का इस तर सुधरें लेकिन केवल महलाओं का लना नहीं हमने किसानों के कल जान के लिए अभूत पूर्व प्रभावधान किया है हमारे किसानों को जिरो परसेंट ब्याच पे करजा मिले हमारे किसानों को सस् प्रधान मंत्री जी 6,000 रुपया डालते हैं हमने तैगिया कि 4,000 रुपया साथ में और डालेंगे उसके लिए हमने 3,200 करोड रुपया का प्रावधान किया अलग-अलग जो सेक्टर है खेती के उसमें इस बजट में अभूत पूर्व बृद्धी की गई है और केवल किसान ने सिख्या के लिए स्वास के लिए अब गरीबों के मकान बनाने के लिए 8,000 करोड रुपया फिर हमने रखा है तो रोटी एक अपड़ा मकान इलाज के लिए आइसमान भारत के लिए परे आप तो प्रावधान दिया है तो ये सब गरीब की जगरूरत है तो ये गरीब करल्यान का भी बजट है इसके साथ साथ हेल्थ में और एजुकेशन में बजट में अभूत पूर्व वृद्धी की गई है आप अगर देखें स्वास्त के क्षेतर में तो पिछले साल से 17% अधिक प्रावधान की आए 16,55 करोड रुपया हमने एजुकेशन के छेत में 38,375 करोड रुपया खर्च करने वाले हैं हम लो पिछले साल से 5,532 करोड रुपया ज्यादा सीम राई स्कूल पीम सिरी स्कूल अलग-अलग सिक्षा की गुर्वत्ता सुधारने के लिए और कौसल विकास के लिए ग्लोबल इसकिलपार में जो बन रहा है रविदास जी के नाम पर भुपाल में अब ऐसे चार और बनेंगे वालियर में जबलपुर में सागर में, रीवा में अलग-अलग बनाने का फैस्टला किया है और वहीं अन्सूचित जाती और जन जाती दोनों के लिए जो प्रावधान अन्सूचित जन जाती के लिए मतवेस्टी भाई बैनों के लिए 36,950 करोड रुपया और SC के लिए 26,087 करोड रुपया पिछडे वर्गों के लिए अर्ध गुमक्कर सम्दाव...' ग्रामीर विवास हो, चाहर सहरी विकास हो ग्रामीर विकास के लिए 24,443 करोड रुपया और सहरी के लिए 14,082 करोड रुपया तो यह बहुत संतुलित और क्रांतिकारी बजट है तीन गुना बढ़ा है खेलों के लिए भी एक दालू। तीन गुना बढ़ा है खेलों के लिए 738 करोड़ रुपया हमारे खिलाडियों ने खेलों में गजब ढाया है। पहले मदप्रेस खेल के नाम पर जान ही नहीं जाता था। लेकिन अब तीसरे नमबर पर आए खेलों इंडिया यूद गेम्स में हरयाना के पास हमसे 200 पदक जादा है। कितना अंतर थाम में और उनमें इसलिए तीन गुना बजट किया है।